सदगुरु के अनंत ज्ञान को प्रणाम। उपस्थित भव्य आत्माओं की भव्यता को प्रणाम। अनंत ज्ञानियों ने जो जीवन जीने की सम्यक शैली बताई, उसमें उन्होंने कुछ ऐसे शब्द दिए कि जिन शब्दों का अर्थ भी हम समझ लें तो शायद हमें खुद को समझने में बहुत आसानी होगी। जैसे एक शब्द है जगत, दुनिया, संसार, जिसमें हम सारे ही लोग निरंतर रहते हैं और गमनागमन करते हैं, आते हैं, चले जाते हैं। इस संसार में हमारा जन्म भी होता है, मरण भी होता है। किंतु एक दूसरा शब्द है, वह है सृष्टि। सृष्टि सृष्टि कहते हैं मानसिक संसार को। जो मानसिक रचना है, मेंटल क्रिएशन, वो हमारी सृष्टि है। और ये जो सृष्टि है इसे हम खुद बनाते हैं। दुनिया हमने नहीं बनाई, संसार हमने नहीं बनाया, लेकिन सृष्टि के निर्माता हम स्वयं हैं। और हर एक व्यक्ति अपनी अपनी सृष्टि का निर्माता है। हर एक प्राणी, न केवल व्यक्ति, हर एक प्राणी, चाहे वो सूक्ष्म हो, एक इंद्रिय वाला हो, अथवा वह दो, तीन, चार, पांच इंद्रिय वाला हो, मन वाला हो या बिना मन वाला हो, संगी हो अथवा असंगी हो, फिर भी अपनी सृष्टि का रचयिता वह स्वयं है। और हमें इस सृष्टि के विज्ञान को समझना है कि आखिर हमने अपनी सृष्टि कैसे बनाई और कैसे हमारी सृष्टि चलती है, मूव करती है। सृष्टि हमारा मानसिक कल्प है, मानसिक प्रकल्प है। यह हमारे मन का क्रिएशन है। जब जैसा हमारा मन होता है तो वैसी हमारी सृष्टि निर्मित होती जाती है। मन की सोच से, मन के विचारों से, भावनाओं से और तरंगों से। उस तरंगों के ग्राफ को हम समझना स्टार्ट करें तो जैसे खुशी में हमारे मन की तरंगें अलग होती है, दुख में हमारे मन की तरंगें अलग हो जाती है। खुशी में जिस सृष्टि की हम रचना करते हैं उस सृष्टि में हमें सब कोई खुश नजर आता है, हंसता हुआ, मुस्कुराता हुआ, मस्त नजर आता है। जब हम दुखमय सृष्टि की रचना करते हैं, यानी हम दुख में होते हैं, तो हमें हर एक चीज में अंधेरा, निराशा, और बोझिल बोझ सा नजर आता है। ये जो हमारी सृष्टि है ये पल पल बन रही है और ये सृष्टि ही है जिसको हम कहते हैं कि हमारी किस्मत लिखी जा चुकी है और हम अपनी किस्मत को भोगने के लिए बाध्य है। वो किस्मत क्या है? वो हमारी अपनी सृष्टि रचना है, जो हम पहले कर चुके वही हमारी किस्मत है। और जो आज हम सृष्टि रचना कर रहे हैं वो हमारी आज की नई किस्मत है। जनरली लोग बोलते हैं कि जो किस्मत में लिखा है वही होगा। वाक्य तो सही है, थोड़ी सी भूल है। जो किस्मत में लिखा है यानी इट्स अबाउट पास्ट परफेक्ट, लिखा है, लेकिन लिखा है इतना ही नहीं है, जो हर पल किस्मत में लिखा जा रहा है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में सोचो, जो हर पल हम सृष्टि रचना कर रहे हैं, जो हर पल हमारे मन के विचारों का ग्राफ चल रहा है, वो हमारी किस्मत है और उसकी रचना हम स्वयं कर रहे हैं। और लिखने का मतलब ऐसा नहीं कि हमने पेपर पेन लेकर के कुछ लिखा हो। लिखने का मतलब है मेंटल क्रिएशन, दिमाग से क्या सोचा, क्या सोच रहे हैं और क्या सोचने वाले हैं। हम अपनी सोच की दिशा को पहचाने। एक पिता भी अपने बेटे को अगर गाड़ी देता है तो गाड़ी चलाने को देने से पहले उस बेटे की इस काबिलियत को जान लेना चाहता है कि उसे वाकई में गाड़ी ड्राइव करनी आएगी या नहीं आएगी। कहीं वो मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट ना कर बैठे, कहीं वो खुद का एक्सीडेंट ना कर बैठे, कहीं वो सब कुछ बर्बाद ना कर दे। एक गाड़ी भी चलानी है तो गाड़ी ड्राइविंग कला आनी चाहिए, और इस माइंड को चलाना है तो हमें माइंड को ड्राइव करने की आर्ट नहीं आती और माइंड 24 आवर्स चलता रहता है। हमें सृष्टि रचना की कला ही नहीं आती और सृष्टि हम रच रहे हैं। बस यही हमारा बहुत बड़ा अज्ञान है और यही अज्ञान हमारी जिंदगी के सारे दुखों का मूल है, सारे दुखों का कारण है। कई लोग कहते हैं मेरी किस्मत में दुख ही दुख लिखे हैं। भैया किसने लिखे? बड़ी मजबूरी में स्वीकार करते हैं कि नहीं लिखे तो मैं नहीं होंगे।
बहुत मजबूरी में हम स्वीकार करते हैं। मैं कहती हूँ मजबूरी में स्वीकार करने की भी जरूरत नहीं है, केवल इस कला को जानो कि क्यों दुख लिखे हमने, क्यों दुखों की रचना की हमने, क्यों दुखों से लगाव रखा हमने। यहाँ हमारी भूल क्या रही? हमारी भूल ये रही कि हम जिसको नहीं चाहते उसको सोचते रहे, जिसको नहीं चाहते थे उसी को वजन देते रहे, जिसको नहीं चाहते थे उसी से डरते रहे, और जिसको नहीं चाहते थे उसी को याद करते रहे। ये हमारी सृष्टि रचना की बहुत बड़ी भूल है और इस भूल के कारण से उन सारे दुखों का हमने आह्वान कर लिया जो हम नहीं चाहते। वियोग नहीं चाहते, लेकिन मैंने देखा दो प्रेमी आपस में मिले तो बातें करते हैं कि कल को जुदा हो गए तो कैसे जिएंगे, कल को जुदा हो गए तो कैसे जिएंगे। क्यों सोच रहे हो आप? जिस जुदाई को आप नहीं चाहते उसको खुद ही तो सोच रहे हो, खुद ही तो आह्वान कर रहे हो, खुद ही तो बना रहे हो। ना सोचते तो लोग कहते हैं ना भी सोचो, जुदा तो होना ही है। यानी आपका विश्वास ही है कि अलग तो होना ही है, और विश्वास ही है कि दुख तो आना ही है। अब जो विश्वास ही नकारात्मक है तो सृष्टि की रचना कैसी होगी? और ये सृष्टि की रचना जो हम कर रहे हैं, हम बड़े अजीबोगरीब आदमी हैं। हम क्या कहते हैं कि ये तो हमारे कर्मों में ही लिखा है, ये कर्म ही है जो हमसे दुख भोगवा रहे हैं। इस कर्म शब्द को भी समझना होगा। ये कर्म जो हमें दुख भोगवा रहे हैं वो कर्म क्या है? वो हमारा मानसिक प्रकल्प ही हमारा कर्म है, हमारा मेंटल क्रिएशन ही हमारा कर्म है। आत्मज्ञानी पूज्य Virat Guruji कहा करते कि मनुष्य का विचार करना ही उसका कर्म करना है, हमारी सोच ही हमारा कर्म है। इस सोच की वजह से ही, इस विचार की वजह से ही उच्चार भी आएगा और आचार भी आएगा। लेकिन उच्चार प्राथमिक नहीं, उच्चार बोले उच्चारण। हम जो बोल रहे हैं वो प्राथमिक नहीं है, हम जो कर रहे हैं वो प्राथमिक नहीं है। प्राथमिक है हमारा सोचना। सोच से उच्चारण होगा, उच्चारण से करना होगा। इसीलिए इस मेंटल क्रिएशन को, इस सोच को समझने की बात है कि सोच कहाँ जाती है, किस किस को हम सोच लेते हैं और क्यों सोच लेते हैं? क्योंकि दिल में डर बैठा हुआ है, अविश्वास जमा हुआ है, क्या होगा, यह शंकापरक सोच, क्या होगा, यह शंकापरक सोच हमारा विनाश करवाती है। हम ही हमारा विनाश हमारी अपनी शंकाओं की वजह से करते हैं, संदेहपरक सोच की वजह से करते हैं। और ये डाउटफुल थॉट पैटर्न हर आदमी में बहुत कॉमन है।
सब में है। और जो कॉमन बीमारियां होती है वे आदमी को बीमारी नहीं लगती। It's a very common. लोग बते, बोलते हैं कि ये तो ह्यूमन नेचर है। अब उनको बहुत समझाते हैं ये ह्यूमन नेचर नहीं है, ये बीमारी है। It's not natural, it is a disease, unnaturality. लेकिन हमें यही फील होता है नहीं ये ठीक है ना, डाउट तो होंगे ना, लेकिन डाउट नहीं होने चाहिए। डाउट है, अविश्वास है, और इसको दूर करने का एक बहुत सिंपल सा सूत्र है कि हम ये जान लें, हम ये जान लें कि हम जिसे नहीं चाहते हैं उसको सोचने मात्र से हम उसको निमंत्रित कर लेते हैं। हम जिसे नहीं चाहते हैं उस पर वजन देने मात्र से हम उसको बना लेते हैं, हम उसको महत्व दे देते हैं, वो घटनाएं हमारी ज़िंदगी में आ जाती है। और पुराने अनुभवी लोग कितना प्यारा सा एक वाक्यांश दे गए जिसको दुनिया में लोकोक्ति कहा जाता है। लोकोक्ति मतलब लोक में कहावत, लोक में उक्ति क्या है कि शैतान को याद करो शैतान हाजिर। कितनी प्यारी सी कहावत है ये कि शैतान को याद करो शैतान हाजिर। वो शैतान क्या है? दुख, दरिद्रता, बीमारी, वियोग, पीड़ा, बेचारगी, परेशानियां, तनाव, ये सब शैतान है। और हमने इनको याद किया और ये हाजिर हो जाएंगे। और फिर भी हम इन्हीं को याद करते। दो लोग आपस में मिलते हैं, कौन सी बातें करते? सुख की बातें कितनी देर होगी और दुख की बातें कितनी देर होगी। सुख की बातें मिनट दो मिनट की, ज्यादा से ज्यादा दस मिनट की, और दुख की बातें रात भर भी करा लो, चौबीस घंटों करा लो, दुख की बातों का कोई अंत ही नहीं है। और बड़ी मजे की बात कि लोग जब दुख की बातें आपस में करते हैं, आप एक बार शांति से सुनना, किसी सभा में बैठे हो, किसी दोस्तों की गपशप के बीच में बैठे हो, और एक बार शांति से मात्र सुनना कि दुख की बातें कैसे करते हैं, आप सुन के हैरान हो जाओगे कि दुख की बातें भी बड़ा रस ले लेकर के करते हैं। और इसमें भी कंपटीशन होता है, तुमको कुछ दुख नहीं पड़ा, जो दुख मैंने देखा, बाप रे बाप, मेरे जैसा दुख तो कोई दूसरा देख भी नहीं सकता। अगर तुम पर आया होता तुम तो अब तक आत्महत्या कर चुके होते। दूसरा कहता है तुम क्या जानो दुख क्या होता है, दुख तो आखिर वो होता है जो मैंने महसूस किया है। यानी यहाँ दुखों में भी आदमी रस ले रहा है, अहंकार का पोषण कर रहा है, इसमें भी तुलना है, इसमें भी कंपटीशन है। आदमी ने कहाँ कहाँ भी प्रतिस्पर्धा करना शुरू कर दिया। बताओ, दुखों में भी प्रतियोगिता है।
इसीलिए ये दुख खत्म नहीं होते। तो बहुत सिंपल सा सूत्र है, शैतान को याद करो शैतान हाजिर, और हाजिर करना नहीं तो याद ही क्यों करो। पुराने लोग ये भी कहते थे जिस गली जाना नहीं उसका रास्ता भी नहीं पूछना। तो जिन दुखों को याद नहीं करना, जिन दुखों को बुलाना नहीं, उनको याद भी नहीं करना, बात भी नहीं करनी। अब आप कहोगे ऐसा कैसे हो सकता है, बीमार हूं और कोई पूछे कि कैसे हो तो कहना तो पड़ेगा ना बीमार हूं। झूठ कैसे कह दूं कि मैं ठीक हूं। और हकीकत यह है कि अगर एक बीमार को ये पता लगे कि वो बीमार है, इसका मतलब यह है कि उसको किसी अंशों में ये तो पता ही है कि मैं ठीक हूँ। क्योंकि ठीक नहीं होता तो अपने बीमार होने का एहसास भी किसको होता? टोटली कंप्लीटली बीमार व्यक्ति को तो अपनी बीमारी का एहसास होता ही नहीं। एहसास हमेशा तुलना में पैदा होता है, विपरीतता में पैदा होता है। हमें सुख दुख का एहसास है क्योंकि हमें सुख का एहसास है तो दुख का भी है। तो कुछ अंशों में हम ठीक भी तो हैं, लेकिन हम जहाँ ठीक है, जहाँ स्वस्थ है, हमारे शरीर के जो हिस्से एकदम स्वस्थ है, हम उनकी कोई चर्चा नहीं करेंगे, हम उन्हें बीमारी की चर्चा करेंगे। और बीमार हो तब भी कह दो कि मैं मस्त हूं, शरीर का कुछ हिस्सा है जो इस वक्त बीमार चल रहा है, लेकिन मैं मस्त हूं, कह के देखो बीमारियां गायब हो जाएगी। ये जानो तो सही कि बीमारियां आप नहीं हो, बीमार तो शरीर हुआ है, मैं थोड़ी हुआ। और आराम से कह दो कि शरीर बीमार है, मैं मस्त हूं, मैं स्वस्थ हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं। कह के देखो आप स्वस्थ होने लग जाओगे। तो इस Srishti Rachna Vigyan को हम समझें। हमारा सोच ही हमारी सृष्टि की रचना करता है, वही हमारी किस्मत बुनता है। हमारा सोचने का तरीका ही हमारी किस्मत रचने का तरीका है। इसलिए सोचने का तरीका सम्यक हो जाए। समण भगवान महावीर ने, समण गौतम बुद्ध ने, दोनों ने एक बात कही कि सोच सम्यक बनाओ। जब तक सम्यक सोच नहीं होगी तब तक जीवन की गति सम्यक नहीं हो सकेगी। संसार सबके लिए है, लेकिन सृष्टि सबकी अपनी अपनी है। ये सड़क जिस पे हजारों लोग चल रहे हैं, सबके लिए सड़क सड़क है, लेकिन हजारों लोग जो सड़क पे चल रहे हैं, सबका संसार, सबका मेंटल क्रिएशन, सबकी सृष्टि रचना जुदा जुदा है। कोई सड़क पे ज्ञानी भी चल रहा है, अज्ञानी भी चल रहा है, कोई सड़क पे दुखी भी चल रहा है, कोई सुखी भी चल रहा है, कोई अमीर भी चल रहा है, कोई गरीब भी चल रहा है। सड़क किसी को कुछ भी नहीं कहती, वो तो केवल चलने वालों को चलने में मदद करती है। दुनिया ना स्वार्थी है ना परमार्थी है, दुनिया जैसी है वैसी है। हम क्या है, जैसे हम जैसी हमारी सृष्टि वैसे ही हमारी दृष्टि, और जैसी हमारी दृष्टि वैसी ही हमारी सृष्टि। इसीलिए दृष्टि में से एक दोष निकालेंगे, किसी शैतान को कभी भी याद नहीं करेंगे। चर्चा करनी है, आनंद की करो, ज्ञान की करो, प्रेम की करो, फिर देखो जीवन खुशनुमा हो जाएगा, किस्मत बढ़िया हो जाएगी। जय हो, जय हो, जय हो, सबका कल्याण हो।